Hello everyone, welcome back. और आज की इस वीडियो में हम decision tree लर्निंग की एक एल्गोरिदम को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है ID3. सो स्टार्ट करते हैं ID3 की फुल फॉर्म के साथ। और ID3 होता है हमारा इटरेटिव डिकोटोमाइज़र 3। अब इटरेटिव डिकोटोमाइज़र 3 जिसको हम ID3 के नाम से जानते हैं, ये हमारी decision tree लर्निंग की एक एल्गोरिदम होती है और इसको हम यूज़ करते हैं क्लासिफिकेशन के टास्क के लिए। और ID3 algorithm का जो कॉन्सेप्ट है वो यूज़ करता है Information Gain को। अब Information Gain हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, आप हमारी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं जहां पे हमने decision tree लर्निंग को कम्प्लीटली डिस्कस किया है, उसके थ्योरेटिकल पार्ट से लेके उसके practical real life example data set के साथ कि किस तरीके से decision tree क्रिएट होता है। और वहाँ पे हमने बहुत सारी टेक्निकल टर्म्स जैसे कि information gain, entropy, Gini impurity, inductive bias, inductive inference सभी को जो है एक्सप्लेन किया है विद एग्जाम्पल। बट अभी के लिए इस वीडियो के लिए आप Information Gain को इतना समझ लीजिए कि Information Gain जो है बेसिकली हमारी एक टेक्निक होती है जो कि फीचर सिलेक्शन के लिए यूज़ होती है। जो decision tree हम क्रिएट करते हैं उसके अंदर जो हमारी नोड्स होती हैं, जो फीचर्स होते हैं, वो किस तरीके से सेलेक्ट होंगे और बेस्ट फीचर हमें सेलेक्ट करना है वो मशीन को कैसे पता चलेगा, उसके लिए Information Gain नाम के कॉन्सेप्ट का यूज़ किया जाता है। तो ये जो हमारी एल्गोरिदम है ये बेसिकली ग्रीडी अप्रोच को फॉलो करती है और बिल्ड करती है decision tree को by selecting a best attribute. जैसा मैंने अभी आपको कहा, Information Gain को जब हम यूज़ करेंगे तो हम क्या करते हैं, बेस्ट एट्रीब्यूट को चूज़ करते हैं और बेस्ट एट्रीब्यूट को चूज़ करने के लिए हम Information Gain का यूज़ करते हैं या फिर ID3 algorithm के अंदर हम entropy का भी यूज़ करते हैं। और entropy की वैल्यू मिनिमम होनी चाहिए और Information Gain की वैल्यू मैक्सिमम होनी चाहिए। और ये जो हमारी एल्गोरिदम है ID3, इसकी फुल फॉर्म थी इटरेटिव डिकोटोमाइज़र 3। इटरेटिव का मीनिंग है रिपीटेडली, जो कि आप हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में यूज़ करते आते हैं। जो हमारा डिकोटोमाइज़र है उसका सिनोनिम होता है डिकोटोमाइज और उस डिकोटोमाइज का मीनिंग होता है डिवाइड करना। तो इटरेटिवली डिकोटोमाइज यानी कि रिपीटेडली हमें क्या करना है, बार बार डिवाइड करना है किसको, फीचर्स को। और फीचर्स को डिवाइड करना हमें दो या दो से ज़्यादा ग्रुप्स के अंदर, जैसा कि हम decision tree के अंदर डिवाइड करते हैं। और ये जो हमारी ID3 algorithm होती है ये basically top down greedy approach को फॉलो करती है।
अब टॉप डाउन का मतलब है यहाँ पे कि हम स्टार्ट करते हैं ट्री को बिल्ड करना फ्रॉम द टॉप, यानी कि रूट नोड से जो है हम हमारे ट्री को बिल्ड करना स्टार्ट करते हैं। और ग्रीडी अप्रोच का मीनिंग है कि हमें क्या करना है, हर एक स्टेप पे आइट्रेशन करना है, यानी कि रिपीटेडली हमें बेस्ट फीचर को सेलेक्ट करना है टू क्रिएट ए नोड। तो इसीलिए टॉप डाउन और ग्रीडी अप्रोच का ये जो है हमारी machine learning की एल्गोरिदम जिसका नाम है ID3, वो इसका एक एग्जाम्पल है। अब ID3 algorithm के कुछ स्टेप्स होते हैं जिनको हम यूज़ करते हैं to create a decision tree. तो पहला स्टेप होता है हमारा Information Gain को कैलकुलेट करना सभी फीचर्स के लिए। तो जो हमारा डेटा सेट होता है उसके अंदर जो हमारे फीचर्स होते हैं, कॉलम नेम होते हैं, पैरामीटर्स होते हैं, उनको हमें जो है चूज़ करना होता है to create a root node. और हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे पास अगर चार कॉलम है, चार फीचर है, तो कौन सा हमारी एल्गोरिदम के लिए बेस्ट रूट नोड रहेगा। तो उसके लिए जो हम हर एक फीचर का Information Gain कैलकुलेट करते हैं। और फिर Information Gain कैलकुलेट करने के बाद हम हमारे डेटा को स्प्लिट कर देते हैं इनटू सबसेट। अब सबसेट में स्प्लिट करने का मीनिंग है जो हमारा डेटा सेट है उसके बाद जो उसकी वैल्यूज़ हैं उसके अकॉर्डिंग हम हमारे डेटा को स्प्लिट कर देंगे। और जैसे ही स्प्लिट कर देंगे तो हमारे पास और वैल्यूज़ आ जाएंगी और नए फीचर्स आ जाएंगे। एंड अगेन उन फीचर्स को जो है हम कैसे कैलकुलेट करेंगे कि वो बेस्ट है हमारी एल्गोरिदम के लिए, उसके लिए फिर से हम Information Gain के प्रोसेस का यूज़ करेंगे। और जब हम इस decision tree के फीचर को कैलकुलेट कर लेंगे, बेस्ट फीचर एक्सट्रैक्ट आउट कर लेंगे with the help of information gain, तो हमें चेक करना है कि हमारी सारी रोज जो है उस फीचर की क्या वो सेम क्लास से बिलोंग करती है। सेम क्लास से बिलोंग करने का मीनिंग है क्या हमारा डेटा आगे और स्प्लिट हो सकता है। तो प्रीवियस वीडियो में मैंने दो स्प्लिट की बात की थी, प्योर स्प्लिट और इम्प्योर स्प्लिट। अगर हमारा डेटा प्योर स्प्लिट है इट मीन्स हम उसे आगे डिवाइड नहीं कर सकते और ये हमारा जो फीचर है वो कहलाएगा लीफ नोड। लाइन के अंदर मेंशन भी है, make the current node as a leaf node with the class as its label. और अगर हमारा डेटा होता है इम्प्योर स्प्लिट तो इसका मतलब हमारा डेटा मिक्सअप है, हमें फाइनल आउटपुट नहीं मिल रहा है, तो वो हमारा लीफ नोड नहीं होगा। और उस प्रोसेस को फिर हम क्या करेंगे, again maximum information gain calculate करेंगे उसके फीचर्स की। तो लास्ट स्टेप हमारा यही कहता है कि हमें हमारे रिमेनिंग फीचर्स को जब तक कैलकुलेट करना है जब तक हमें हमारे decision tree की सभी लीफ नोड नहीं मिल जाती। तो ये बेसिक इसके ID3 के स्टेप्स हैं और अब इनको समझते हैं हम एक एग्जाम्पल के साथ।
तो हमारे पास एक डेटा सेट है जिसके अंदर तीन हमारे फीचर्स हैं, फीवर, कफ और ब्रीदिंग इशू, और ये तीनों के जो हमारी इनपुट वैल्यूज़ हैं ये लीड कर रही है हमारे फाइनल आउटपुट को, जिसका नाम है इन्फेक्टेड, यानी कि कोई इंडिविजुअल इन्फेक्टेड है या नहीं वो इन तीन पैरामीटर्स पे डिपेंड करता है। अब decision tree क्रिएट करने के लिए आप इन तीनों में कौन सा चूज़ करेंगे, तो उसके लिए हम कैलकुलेट करेंगे इस ओवरऑल डेटा सेट की entropy. तो जब हम entropy कैलकुलेट करते हैं तो हमें entropy का फॉर्मूला पता होना चाहिए, तो वो हमारा यहाँ पे हमने मेंशन कर दिया। और बाद में जब हम डेटा को स्प्लिट करने के बाद फीचर का information Gain निकालेंगे तो हमें information Gain का फॉर्मूला पता होना चाहिए, जो कि बेसिकली आपके entropy के फॉर्मूला से डिराइव होता है, तो उसका भी फॉर्मूला मैंने आपके लिए यहाँ पे मेंशन कर दिया। अब हमारे डेटा सेट के अंदर आप देखिए टोटल 14 रोज़ हैं और ये रोज़ जो है हमारी क्या कर रही हैं, कुछ आउटपुट को लीड कर रही है। तो टोटल हमारे पास 14 रो में से कितनी 8 रोज़ जो है वो टारगेट वैल्यू येस को अचीव कर रही हैं और 6 रोज़ जो है हमारी टारगेट वैल्यू नो को अचीव कर रही है। तो अब हम क्या करेंगे, उसकी entropy कैलकुलेट करेंगे। तो जब हमने उसकी entropy कैलकुलेट की with the help of entropy formula, जो कि होता है हमारा minus of probability of yes into log two probability of yes minus probability of no into log two probability of no. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ येस क्या है, eight by fourteen, because total eight rows है जो येस को अचीव कर रही हैं आउट ऑफ 14, और प्रोबेबिलिटी ऑफ नो है हमारा six by fourteen because total six rows हैं जो कि लीड कर रही हैं नो को आउट ऑफ 14। तो जब हमने उसको इस फॉर्मूला में पुटअप किया तो हमारी entropy की वैल्यू आई 0.99, और जब entropy की वैल्यू 1 के नियर होती है इट मीन्स हमें डेटा को स्प्लिट करना है। तो अब हम क्या करेंगे, डेटा को स्प्लिट करने के लिए हमारा पहला रैंडम फीचर उठा लेंगे जिसका नाम है फीवर। तो फीवर के लिए अब हम क्या करेंगे, Information Gain को कैलकुलेट करेंगे। तो अब हमारे फीवर फीचर के अंदर 8 रोज जो है वो येस को डिड्यूस कर रही हैं और 6 रोज जो है नो को अचीव कर रही है। तो अब हम क्या करेंगे, इस येस और नो के डेटा सेट को स्प्लिट कर देंगे, बिकॉज जो हमारा फीवर का फीचर है वो क्या आउटपुट देगा, अगर फीवर है तो वो येस के फीचर येस की ब्रांच को एक्सपेंड करेगा और अगर नो है तो नो की ब्रांच को एक्सपेंड करेगा। तो येस और नो दोनों की ब्रांचेस को एक्सपेंड करने के लिए हम दोनों के डेटा सेट को यहाँ पे स्प्लिट कर देंगे। तो अब आप देखिए फीवर अगर येस है तो उसका भी हमें आउटपुट पता है कि हमारा इंडिविजुअल इन्फेक्टेड है या नहीं, और फीवर अगर नो है तो उसका भी हमें आउटपुट पता है कि इंडिविजुअल इन्फेक्टेड है या नहीं। अब हम क्या करेंगे, येस के लिए और नो के लिए दोनों की क्या वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, उन दोनों की हम Information Gain कैलकुलेट करेंगे। तो टोटल वैल्यूज़ हमारे पास 14 है। अब हमें क्या करना है, येस के लिए कैलकुलेट करना है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ येस। अब देखिए आप यहाँ पे जो हमारा डेटा सेट था स्प्लिट होने के बाद उस एट रोज में से येस के लिए हमारे पास सिक्स टाइम जो है पर्सन इन्फेक्टेड मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस पॉजिटिव की entropy कैलकुलेट करेंगे और प्रोबेबिलिटी हमारी कैलकुलेट होके आई 0.81। तो ये हमारी entropy है 0.81 किसकी, फीवर के अंदर फीचर की, कि हमारा आउटपुट येस आएगा। इसी तरीके से नो की जब हमने प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट की उसकी वैल्यू आई 0.91। तो अब हम डेटा को स्प्लिट करेंगे हमारे डेटा सेट को फीवर के कॉरस्पॉन्डिंग। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, Information Gain कैलकुलेट करना होगा, बिकॉज हमें नहीं पता कि फीवर के अंदर येस के लिए हमारे पास वैल्यू हमें बेस्ट चाहिए या नो के लिए वैल्यू हमारी बेस्ट चाहिए, ये हमारी मशीन को नहीं पता। तो उसके लिए हमने क्या किया, यहाँ पे उसकी Information Gain कैलकुलेट कर लिया और Information Gain की वैल्यू आई 0.13। तो अब हम क्या करेंगे, कफ और ब्रीदिंग के इश्यूज को जो है नेक्स्ट हमारे फीचर में कैलकुलेट करेंगे। और इसी तरीके से जैसे हमने प्रीवियसली फीवर का Information Gain कैलकुलेट किया था, यहाँ पे भी जो है हम कैलकुलेट कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने कैलकुलेट करके रखा है ताकि वीडियो हमारी लंबी ना जाए। अब आपको इन फॉर्मूलाज को याद नहीं रखना है, मैनुअली कैलकुलेट नहीं करना है, बट यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। उसके लिए हम यहाँ पे एज अ एग्जाम्पल इसको यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो Information Gain हमारे कफ का है 0.04 और हमारे ब्रीदिंग इशू का है 0.40। तो हमें कौन सा चूज़ करना होता है फीचर जिसका Information Gain की वैल्यू मैक्सिमम होती है। तो हमने क्या चूज़ कर लिया, 0.40 चूज़ कर लिया कि ब्रीदिंग इशू का हाईएस्ट Information Gain है, तो हम उसको जो है यहाँ पे क्या कर देंगे, रूट नोड बना देंगे। तो अब आप देखिए हमने Information Gain फीवर का भी कैलकुलेट किया, कफ का भी कैलकुलेट किया और ब्रीदिंग इशू का भी कैलकुलेट किया, और तीनों में से जिसका बेस्ट Information Gain है उसको हम क्या कर देंगे, रूट नोड बना देंगे। अब हमारा इनिशियल ट्री कुछ इस तरीके से दिखेगा, जहाँ पे ब्रीदिंग इशू के दो ब्रांचेस निकलेंगे, येस और नो के। अब फीवर और कफ वो भी हमारे अनयूज्ड फीचर है जिनको हमें यूज़ करना है, बट हमें कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे येस के पास कफ आएगा या नो के पास कफ आएगा, यानी कि बेस्ट फीचर कौन सा होगा हमारी एल्गोरिदम के लिए। तो उसके लिए अगेन हम क्या करेंगे, आईजी फीचर हम कैलकुलेट करेंगे, यानी कि Information Gain कैलकुलेट करेंगे फीवर और कफ का, जिससे हमें पता चलेगा यहाँ पे हमारा कफ का पैरामीटर आना चाहिए या फीवर का आना चाहिए या फिर नो के अंदर आना चाहिए। तो वो चीज़ हम कैलकुलेट करेंगे with the help of information gain. और जब हमने Information Gain कैलकुलेट किया तो फीवर का Information Gain आया हमारे ब्रीदिंग इशू से रिलेट करने के बाद 0.20 और कफ का आया 0.09। तो जिसका मैक्सिमम Information Gain उसको हम पहले चूज़ करेंगे। तो हमारे येस वाले पार्ट में क्या आ जाएगा, हमारा फीवर वाला पार्ट आ जाएगा। तो जब हमारा जो है डेटा सेट कुछ इस तरीके से दिखेगा कि अब येस के पैरामीटर के अंदर फीवर का Information Gain ज़्यादा था तो फीवर यहाँ पे आ जाएगा और हमारा डेटा सेट अगेन फिर येस और नो के लिए डिवाइड हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है हमारा एक कंप्लीट ट्री कंस्ट्रक्ट हो जाएगा और हमारे आउटपुट यानी कि जो लीफ नोड है जो कि टारगेट वेरिएबल हमें अचीव करना है वो हम उस डेटा सेट के अंदर अचीव कर लेंगे with the help of these formulas. तो इस तरीके से जो है हम decision tree को क्रिएट करते हैं हमारी ID3 algorithm के अंदर, जो कि कंप्लीटली डिपेंड होता है हमारे एक कॉन्सेप्ट पे जिसका नाम है Information Gain. Thank you.